दहेज से जुड़ा ऐसा ही एक मामला उत्तर प्रदेश के हरदोई में देखने को मिला है। यहाँ एक दूल्हा सगाई होने के बाद शादी से पहले लड़की वालों से रोज नई नई डिमांड कर रहा था। ऐसे में जब दुल्हन उस दूल्हे को सबक सिखाने के लिए ऐसा काम कर दिया है कि आप सभी का सीना गर्व से फूल जाएगा। आइए विस्तार से जाने क्या है पूरा मामला। दरअसल उत्तर प्रदेश के हरदोई के मध्यम वर्गीय परिवार के अजीज अहमद ने अपनी बेटी शाजिया की शादी बरेली के रहने वाले महबूब सैफी से तय की थी। बात पक्की होने के बाद शाजिया और महबूब की सगाई 29 नवंबर को हो गई थी। इनकी शादी 31 जनवरी को होने वाली थी। जब दोनों पक्षों की बात पक्की हुई थी तो लेन देन को लेकर एक बाइक, नकदी और कुछ सामान की चर्चा हुई थी। लेकिन सगाई के बाद जैसे जैसे शादी की डेट नजदीक आने लगी, दूल्हे की मांगे बढ़ने लगी। अब वे ज्यादा नकदी, चार पहिया वाहन और अन्य सामान की डिमांड करने लगा। जब दुल्हन शाजिया को दूल्हे की इन मांगों के बारे में पता चला तो उसने शादी के ठीक एक दिन पहले विवाह रद्द कर दिया। शादी कैंसिल करने के साथ ही शाजिया ने पुलिस में भी अपने मंगेतर और उसके परिवार के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। शाजिया का इस बारे में कहना है कि रोज रोज जैसे घुट के मरने से तो अच्छा है कि ऐसे दहेज के लालची लोगों के साथ शादी ही नहीं की जाए। शाजिया ने दहेज लेने वालों से शादी तोड़ दूसरी महिलाओं के लिए एक शानदार मिसाल कायम की है। शाजिया का कहना है कि सभी लड़कियों को दहेज के लालची लोगों के घर में शादी नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति शुरुआत में ही इतनी मांगे करता है वो आगे चलकर भी आपको दुख देगा। अपनी बेटी साजिया के इस फैसले से उनके माता-पिता बहुत खुश हैं।